हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। आज ना आप लोगों के लिए बड़े मज़े की रेसिपी लेकर आई हूँ Chiken की। तो पहले मैं ना इसको मसाले जो है ना निकाल लेती हूँ एक बर्तन में, वो भी आपके साथ शेयर करती हूँ। इधर मैंने अदरक, लहसुन, लाल मिर्च, हरी मिर्च, धनिया पाउडर जो है ना सब इकट्ठे एक बर्तन में निकाल लिया। और मैं ना इसमें थोड़ा धनिया पत्ती भी लूँगी, गरम मसाले वगैरह सब ले करके मिक्सी जार में इसके मसाले बना दूँगी। इधर मैंने बर्तन में रख दिया तेल गरम होने के लिए। और ये जो प्याज है ना मैंने अच्छे से धो करके चॉप करके रख लिया था। जब तक मेरा तेल गरम होगा तो उसमें मैं प्याज ब्राउन कर लूँगी। पहले मैंने ना एक दालचीनी का टुकड़ा है जो तेल में पहले वो ऐड किया है, उसके बाद मैं प्याज डाल के इसको अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लूँगी। वो क्या है ना, मैं एक तरफ मसाले बनाऊँगी और दूसरी तरफ कढ़ाई में ना मैं Chiken को अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लूँगी। तो इस मसाले मैं ना इधर बना रही हूँ पहले, क्योंकि इस तरह क्या होता है ना मसाले अच्छे से बन जाते हैं, भुन भी जाते हैं और फटाफट बन भी जाता है। दो साइड अगर आप बना रहे हो, एक तरफ ब्राउन कर लें Chiken को, एक तरफ मसाले बना लें। तो इसमें मैंने हल्दी, नमक जो है ना सारे ऐड कर लिए हैं। इसको मैं तब तक ढक्कन लगा के रख दे रही हूँ जब तक वो मसाले थोड़े पकेंगे। तो ये जो Chiken है ना मेरा, मैंने इसको बड़े अच्छे से साफ़ से धो करके रख दिया था। और में मैंने ना विनेगर भी थोड़ा ऐड कर दिया था जिससे स्मेल नहीं आए। इधर मैंने कढ़ाई रख लिया है, उसमें ऑयल डाल के, जब तक मेरी कढ़ाई गर्म हो रही है तेल मतलब कढ़ाई में डाल के रख दिया है। तो उसके बाद सब तेल गर्म होने के बाद मैंने एक तेज़पत्ता लिया है, छोटी इलायची ले ली है, लौंग लिया है और एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है। उसको ऐड करने के बाद जब वो चटक गया है ना तो मैंने इसमें Chiken पीस जो है मैंने पहले से साफ़ करके रखा हुआ उसको इसमें डाल दूँगी और अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लूँगी। Chiken में मैं ना आधा जो है ना नींबू ऐड कर रही हूँ। नींबू डालने से क्या होता है ना कि जो पीसेज होती है ना वो टूटती नहीं है, जब ज़्यादा गल ना जाए या टूट ना जाए। ऐसे क्या होता है ना जब हम चम्मच चलाते हैं ना तो जो Chiken के पीस होते हैं वो टूट जाते हैं। तो नींबू ऐड करने से क्या होता है ना कि वो जो पीस है ना बिल्कुल अच्छे से होते हैं और टूटते नहीं हैं। आप जब भी Chiken बनाएं ना तो इसमें नींबू ऐड ज़रूर कर दें, ब्राउन करें या मसाले में कभी भी आप ऐड कर सकते हैं। इससे क्या होगा ना पीस बिल्कुल अच्छे से रहेगी और टूटेगी भी नहीं। तो बीज जो थे ना इसमें गिर गए थे तो मैं उसको निकाल लिया। आप चाहें तो चाय छन्नी जो होती है ना उसके ऊपर ऐसे नींबू निचोड़ देंगे ना तो बीज जो है चाय छन्नी में रह जाएगी और जो रस है वो अच्छे से चली जाएगी, उसमें आपको बीज अलग से निकालना नहीं पड़ेगा। तो मैंने ऐसा नहीं किया था तो बीज Chiken में चला गया तो मैंने उसे निकाल करके फेंक दिया है कि ऐसे दिखने में अच्छा नहीं लगता है। तो एक साइड मैंने मसाले बना रही हूँ और दूसरी साइड जो मैं है ना Chiken को अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर रही हूँ।
अब मैं इसमें थोड़ा सा ना कलर और जो है ना ऐड कर लूँगी, जिससे क्या होता है ना बिल्कुल अच्छा सा कलर आता है और आपका चिकन भी बहुत अच्छे सा गोल्डन ब्राउन दिखता है। ऐसे बिल्कुल वाइट वाइट सा अजीब सा दिखता है, तो इसलिए मैं कलर ऐड करती हूँ। अगर आपको स्किप करना है तो इसे स्किप कर दें, लेकिन मैं जब भी चिकन फ्राई करती हूँ या फिर चिकन कुछ भी रेसिपी बनाती हूँ ना तो चिकन की, तो मैं उसमें थोड़ा सा कलर ज़रूर ऐड करती हूँ। फूड कलर होता है ये, ज़्यादा ऐड ना करें, थोड़ा सा ऐड कर लें। तो मैंने इसको जो है कलर को बड़े अच्छे से मिक्स कर दिया। चम्मच से मैं बिल्कुल मिक्स कर दूँगी कि जिससे सारे चिकन में ना बिल्कुल अच्छे से ऐड हो जाए। जब तक इसकी पानी नहीं सूखेगी, मतलब बिल्कुल खुश्क ना हो जाए, तब तक मैं इसको अच्छे से फ्लेम में जो है ना पका लूँगी। मैं इसे चेक कर लूँगी कि पानी अभी कितने से रह गया है। तो बिल्कुल थोड़ा सा पानी, बिल्कुल पानी जो है ना ड्राई हो जाएगा तो मैं इसके अलग बर्तन में निकाल लूँगी। अच्छा, तो मैंने इसमें नमक ऐड नहीं किया है क्योंकि जब पानी चिकन जो पानी छोड़ता है, अगर आप उसमें नमक ऐड कर देंगी तुरंत तो और ज़्यादा पानी छोड़ता है, तो इसलिए मैं ना थोड़ी बाद में ही नमक ऐड करती हूँ। तो बिल्कुल जो पानी है ना ड्राई हो चुका है, तो मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। इधर मैंने जो हरी मिर्च की जो पेस्ट बना के रखा था ना उसको भी ऐड कर लूँगी। हरी मिर्च पेस्ट ऐड करने से क्या होता है ना, चिकन जो है ना बहुत ही टेस्टी बनती है। लाल मिर्च पाउडर डालने से तो क्या होता है कि काफ़ी तीखा हो जाता है, लेकिन जब हरी मिर्च का जो टेस्ट आता है ना बहुत ही अच्छा आता है। तो मैंने उसको भी ऐड कर लिया और बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया है चम्मच से। ये मैंने फ्रेश क्रीम जो है ना मंगवा रखा है, उसे भी मैं ऐड करूँगी। मैं बिल्कुल इसको अच्छे से चला रही हूँ कि बिल्कुल ड्राई हो जाए। तो बिल्कुल ड्राई हो चुका है मेरा चिकन, अब इसमें कुछ भी पानी ऐड नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। उसके बाद में ये जो है अमूल का फ्रेश क्रीम है ना वो ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास ये क्रीम नहीं है तो आप चाहें तो इसे मार मलाई के साथ भी कर सकते हैं, जो दूध के मलाई होते हैं फ्रेश, उसे भी आप निकाल के इसमें ऐड कर सकते हैं। तो मैंने इसको अमूल का जो फ्रेश क्रीम है वो मंगाया था, वो इसमें ऐड कर रही हूँ। मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी, बहुत ही अच्छे से। देखिए बिल्कुल तेल जो है ना नीचे कढ़ाई में छोड़ दिया है, बिल्कुल पानी नहीं है इसके अंदर। इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। और चिकन भी मेरा बिल्कुल फ्रेश है, टूटा नहीं है नींबू ऐड करने से। और कलर भी बहुत अच्छा आ रहा है। मैंने इसमें फूड कलर जो थोड़ा सा ऐड कर दिया है ना, तो उससे बहुत अच्छा लग रहा है। इधर मेरा मसाला भी बन के बिल्कुल तैयार हो चुका है, तो इसे भी मैं थोड़ा चेक कर ले रही हूँ। मैं थोड़ी थोड़ी देर चेक कर रही थी, चला रही थी इसको भी। तो देखिए जो मसाला है वो भी जो ऑयल है ना छोड़ चुका है।
बहुत अच्छे से इसको बहुत कम फ्लेम पे मैंने रखा हुआ है। जो अब Chiken इसमें मैं ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लूँगी। देखिए बिल्कुल फ्रेश है। नींबू ऐड करने का यही फ़ायदा होता है कि जो Chiken है बिल्कुल फ्रेश रहती है, कहीं से जो पीस है ना मैश नहीं होता है, बिल्कुल फ्रेश फ्रेश होता है। जितने सारे हैं ना मैं इसमें निकाल के ऐड कर लूँगी और बहुत अच्छे से मिक्स कर लूँगी। गाइस अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो फटाफट जाके सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अच्छे अच्छे कमेंट्स किया करें, जिससे मैं मोटिवेट होती हूँ और आप लोग के साथ अच्छे अच्छे रेसिपी भी शेयर करूँ। और मुझे क्या होता है, हिम्मत मिलती है कि हाँ मैं भी बहुत अच्छे से कुछ बना रही हूँ। अगर आप लोगों को कुछ कमी लगता है तो प्लीज़ ज़रूर बताया करें, मैं उसको सही भी करूँगी। मैं अपने हर ब्लॉग में, हर वीडियो में ज़रूर पूछती हूँ आप लोगों से, तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएं कि आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसी लगती है और आप लोग कौन सी रेसिपी देखना चाहते हैं, क्या चाहते हैं, मैं सब आपके साथ शेयर करूँगी। तो गाइस प्लीज़ मुझे फुल वॉच दें और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें फटाफट। तो मेरा ये जो है ना मसाले जो थोड़े से पक गए तो मैं इसको थोड़ा सा कम फ्लेम पे रख दिया है कि थोड़ी देर के लिए Chiken जो मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं और पक जाएं। मैं थोड़ी देर के लिए ना बहुत ही कम फ्लेम पे इसको रख दिया है कि जो मसाले हैं ना बिल्कुल Chiken में अच्छे से मिक्स हो जाए और बिल्कुल टेस्ट अच्छी आए। जो फ्रेश क्रीम मसाला जो है ना बिल्कुल अच्छे से थोड़ी देर के लिए पक जाएगा। तो उसके बाद मैं इसको ढक्कन लगा के रख देती हूँ थोड़ी देर के लिए पकने के लिए। तो गाइस मैं आप लोगों के लिए हमेशा नए नए जो है ना रेसिपी लेकर आती रहूँगी और आप लोगों को कैसी रेसिपी देखनी ज़रूर बताया करें। मुझे अच्छा भी लगता है जब कोई कमेंट करता है, एक दो भी कमेंट आता है ना तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि हाँ लोगों ने मुझे कमेंट किया है, तो मैं उसके हिसाब से करना चाहती हूँ। और मैं सोचती हूँ ना रोज़ कुछ ना कुछ अच्छा करूँ और नए कुछ लाऊँ। जब आप लोग बताएंगे ना तो मैं उसके हिसाब से मुझे आइडिया भी मिलता रहेगा कि हाँ मुझे ऐसे करना चाहिए, ये बनाना चाहिए। तो इसलिए मुझे तो जो समझ में आता है वो और जो हमारे घर में रेसिपी बनती है मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो फिर गाइज़ आप लोग प्लीज़ सपोर्ट ज़रूर करें और लाइक भी किया करें। इधर मैं ना ग्रेवी थोड़ा सा जो सालन है मेरा ना उसमें ग्रेवी कर ले रही हूँ। मसाला पकने के बाद मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है, जिससे क्या है ना थोड़ी ग्रेवी हो जाएगी और इसे मैं ना फ्राई राइस के साथ सर्व करूँगी, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा ग्रेवी रखा है। और मैं इसको भी थोड़ी देर के लिए पकने के लिए रख दूँगी और ढक्कन लगा दूँगी कि थोड़ी देर अच्छे से पक जाइए, क्योंकि पानी जब पूरी तरह से पकेगी नहीं ना तो बिल्कुल अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। उसके बाद मैंने ना चॉप करके जो धनिया पत्ती था ना उसको रखा हुआ है, उसको भी इसमें मैं ऐड कर लूँगी। धनिया पत्ती क्या है ना जब <laughs> अच्छे से देख उस पर डल जाती है तो दिखने में बहुत अच्छा लगता है। देखिए मेरा Chiken जो है creamy Chiken जो बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। अब मैं इसको ना सबको गर्मा गर्म फ्राई राइस और रोटी, अब चाहे जिसके साथ चाहे ना, गरम रोटी है, पराठे हैं, पुलाव है, जिसके साथ चाहे तो सर्व कर सकते हैं।
मेरे घर में तो creamy Chiken जो है ना पराठे के साथ भी पसंद करते हैं, फ्राई राइस के साथ भी पसंद करते हैं। तो आप चाहे जिसके साथ इसे सर्व कर सकते हैं, कोई आपके अकॉर्डिंग जिससे आपको अच्छा लगता है वो आप इसे ले सकते हैं। तो मैं यहाँ सबको खाना सर्व कर दे रही हूँ। तो आप लोग प्लीज़ ज़रूर बताएं और कमेंट ज़रूर करें और सब्सक्राइब भी करें। और मुझे आप लोगों की सपोर्ट की बहुत बहुत ज़रूरत है, तो प्लीज़ फटाफट सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। मेरी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगती है ये भी ज़रूर बताएं। नेक्स्ट ब्लॉग में ज़रूर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।